चलिए दोस्तों, आज बनाते हैं हरे मटर और बेसन की एकदम नए तरीके की बहुत ही टेस्टी मज़ेदार सब्ज़ी, जो आज से पहले ना आपने कभी बनाई होगी ना खाई होगी। तो चलिए फिर इस टेस्टी सी सब्ज़ी को बनाना शुरू करते हैं। इस सब्ज़ी को बनाने के लिए हमने एक बड़े बाउल में लगभग तीन चार बड़े चम्मच के जितना बेसन लिया है और इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच अजवाइन, एक छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स, चुटकी भर हम इसमें हींग डाल देंगे। हींग का फ्लेवर बेसन में बहुत अच्छा आता है। थोड़ा सा नमक डाल देंगे। अब इन सारी चीज़ों को हम पहले ड्राई ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसे बढ़िया से मिक्स कर लिया है। अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका बैटर तैयार करेंगे। तो देखिए आपको एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालना है क्योंकि हमें इसका एकदम गाढ़ा सा घोल तैयार करना है। तो देखिए कुछ इस तरीके से ये घोल तैयार है। थोड़ा सा पानी मैं इसमें और डालूँगी, आधा चम्मच के जितना। ये देखिए अब हमें इसे अच्छे से फेंटना है कम से कम दो से तीन मिनट तक। एक पिंच से भी कम हम इसमें डालेंगे बेकिंग सोडा और इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। एक ही डायरेक्शन में आपको फेंटना है कि आपका जो बेसन का बैटर है वो एकदम लाइट वेट होके फ्लफ़ी हो जाएगा। इतना आपको फेंटना है। आप चाहें तो स्पून से फेंट सकते हैं या फिर हाथ से भी फेंट सकते हैं। अब इस तरीके से आप थोड़ा सा बेसन इसमें डालेंगे तो जब पानी में आप इसे डालें तो ये ऊपर तैरना चाहिए। बट अभी आप देख पा रहे होंगे जैसे ही मैंने थोड़ा सा बेसन इसमें डाला तो ये तुरंत नीचे जाके बैठ गया, यानी कि अभी हमारा ये बेसन अच्छे से नहीं फिटा है। तो वापस हम इसे फिर से अच्छे से फेंटेंगे और फिर चेक करेंगे। तो देखिए अब हम फिर से इसमें डाल के देखेंगे और अब आप देख पा रहे होंगे कि एकदम पानी में ऊपर तैर रहा है। इतना लाइट वेट बेसन को आपको कर लेना है। तो अब बेसन को हम साइड में रख देते हैं, चलते हैं आगे की तरफ। तो यहाँ पर एक कढ़ाई में हम डालेंगे तीन चार चम्मच के जितना सरसों का तेल। तेल गरम हो जाएगा, इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा और एक चुटकी हींग डाल देंगे। अब जीरा अच्छे से भुन गया है, हम इसमें डाल देंगे एक बड़े साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। अब हमने यहाँ पर फ्लेम को मीडियम कर दिया है और मीडियम फ्लेम में हम अच्छे से सुनहरा होने तक इसे भूनेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, प्याज हमारी हल्की गुलाबी हो गई है। अब हम इसमें डाल देंगे लगभग दो चम्मच के जितना अदरक, लहसुन और हरी मिर्च, जिसे हमने बारीक क्रश करके डाला है। आप चाहें तो इसका पेस्ट बना के भी डाल सकते हैं। अब हमें इसे भी बढ़िया से भूनना है जब तक कि इसका कच्चापन ना निकल जाए और ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। अभी आप देख सकते हैं हमारा प्याज, लहसुन, हरी मिर्च सारी चीज़ें अच्छे से भुन चुकी हैं।
तो अब हम इसमें डालेंगे टमाटर का पेस्ट। यहाँ पर मैंने मिक्सर जार में डाल करके दो टमाटर का पेस्ट तैयार कर लिया है। अब हम ये पेस्ट डाल देंगे और इसे भी हमें अच्छे से भूनना है जब तक कि टमाटर का सारा कच्चापन निकल ना जाए और इससे मसाले से तेल ना अलग होने लगे, तब तक हम इसे भूनेंगे। लगभग दो से तीन मिनट का टाइम लगेगा। आप देख सकते हैं टमाटर भी बढ़िया से भुन चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे मसाले। एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक से डेढ़ चम्मच हम धनिया पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच जीरे पाउडर, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और थोड़ा सा हमने गरम मसाला डाल दिया है। अब इन सभी मसालों को धीमी आंच में लगभग आधा मिनट तक हम भूनेंगे। तो देखिए इस टाइम पे फ्लेम को एकदम लो कर दें और मसाले को बढ़िया से भून लें। आप देख सकते हैं मसाला भी बढ़िया से भुन गया है। अब हमने इसमें एक कटोरी ताज़ी हरी मटर डाली है। अगर आपके पास ताज़ी मटर नहीं है तो आप फ्रोज़न मटर भी डाल सकते हैं। मटर डाल के मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे भी हम एक दो मिनट तक भून लेंगे। तो देखिए मटर को भी हमने भून लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो यहाँ पर मैंने लगभग एक गिलास के जितना पानी डाला है। और सब्ज़ी की जो ग्रेवी की थिकनेस है वो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे कि फ्लेम को मैंने लो कर दिया है, इसके ऊपर हमने एक ये जाली रखी है, आप स्टीमर प्लेट भी रख सकते हैं। इसको हम ऑयल लगा के थोड़ा सा चिकना कर लेंगे। देखिए इस तरह से हल्का सा चिकना कर लीजिए। और यहाँ पर हमने जो बेसन का बैटर तैयार किया था उसकी हम इस तरह से छोटी-छोटी बड़ियों की तरीके डालेंगे। ये देखिए इस तरह से डाल दीजिए। इसी तरह से थोड़ी-थोड़ी दूर पर हम ये बेसन की बड़ियाँ ऐसे डाल देंगे। तो ये देखिए थोड़ी दूर पे रखिएगा ताकि ये आपस में चिपकेंगी नहीं, क्योंकि ये बहुत अच्छे से फूलेंगी। हमने इसमें बेकिंग सोडा डाला है। अब हम फ्लेम को कर देंगे हाई पे और इसे हम अच्छे से स्टीम होने देंगे। तो चाहें तो आप इसे खुले में ही पकाएँ या फिर आप इसे कवर करके पका सकते हैं। तो मैं इसे ढक करके पकाऊंगी लगभग दो से तीन मिनट तक। दो तीन में ही मिनट में ही आप देखेंगे कि जो हमने बेसन की बड़ियाँ डाली हैं वो फूल करके जस्ट डबल हो जाएंगी। आप देख पा रहे होंगे कितने बढ़िया से फूल चुकी हैं। ये बहुत ही अंदर से फ्लफ़ी हो जाती हैं, बट आपको ध्यान रखना है कि बेसन को आपको अच्छे से फेंटना होगा। तो यहाँ पर लगभग तीन मिनट तक मैंने इसे ढक के पकाया है। बड़ियाँ जो हैं हमारी अच्छे से सॉफ्ट भी पक चुकी हैं अंदर तक अच्छे से। तो अब क्या करेंगे, हम इसे एक चाकू या स्पैचुला की सहायता से ऐसे इनको निकाल लेंगे इससे, क्योंकि हमने इसमें ऑयल लगाया है तो आसानी से निकल आएंगी। और इस तरह से जब ये पक जाती हैं तो आपस में चिपकेंगी भी नहीं। तो देखिए यहाँ पर ये कितनी सॉफ्ट हैं।
अब हमारी ये जो बेसन की बड़ियाँ हमने तैयार की हैं, इन्हें हम डाल देंगे सब्जी में और अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए, इस तरह से मिला दीजिए। जब आपको कोई सब्ज़ी समझ ना आए और कुछ नया ट्राई करना हो तो इस सब्ज़ी को बनाइएगा, सबको इतनी पसंद आएगी कि दोबारा ज़रूर जिद करके बनवाएँगे। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे फिर से ढक देंगे और कम से कम चार से पाँच मिनट तक इसे बढ़िया से पकने देंगे, ताकि जो भी मसाले हैं उनका फ्लेवर इन बड़ियों के अंदर अच्छे से जाए। आलू मटर की सब्ज़ी तो आपने बहुत बनाई और खाई होगी, बट ये सब्ज़ी बेसन और मटर की एकदम नई सब्ज़ी है। आप देख सकते हैं सब्ज़ी एकदम बढ़िया से बन के तैयार हो गई है। अब हम इसमें लास्ट में डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया, मिला देंगे अच्छे से और बाद में हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा कुटा हुआ गरम मसाला। अच्छे से मिक्स करेंगे और ये हमारी बहुत ही टेस्टी मज़ेदार सब्जी जो है बन के तैयार है। तो इसे हम निकाल लेंगे सर्विंग प्लेट पे और आप देख सकते हैं देखने में कितनी टेम्पटिंग लग रही है, खाने में भी बहुत टेस्टी बनती है। अगर आपने इस सब्ज़ी को कभी नहीं ट्राई किया है तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सबको बहुत पसंद आएगी। ऊपर से हम इसमें एक छोटा चम्मच देसी घी ज़रूर डालेंगे, इससे हमारी सब्जी का स्वाद और भी बढ़ जाएगा। ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही टेस्टी गर्मा गर्म मटर और बेसन की एकदम नई सी सब्जी बनके तैयार है। इसे आप गर्मा गर्म रोटी के साथ खाएँ या चावल के साथ खाएँ, आपको बहुत पसंद आएगी। तो रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और हमें फीडबैक में ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी ये नए तरीके की मटर और बेसन की सब्ज़ी की रेसिपी कैसी लगी। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.